आप सभी को हमारा नमस्ते, आज मायक और कहानी के शट प्रेसंट हूँ, एक बार की बात है एक जंगल में एक जील थी, जो खुनी जील के नाम से प्रसिद थी, शाम के बाद कोई भी उस जील में पानी पिने के लिए जाता तो वापस नहीं आता था, एक दिन शुन्नू हिरन उस जंगल में रहने के लिए आया, उसकी मुलाकास जंगल में जगगू बंदर से हुई, जगगू बंदर ने चुन्नू हिरन को जंगल के बारे में सब बताया, लेकिन उस जील के बारे में बताना भूल गया, चगगू बंदर ने दूसरे दिन चुन्नू हिरन को जंगल के सभी जानवरों से मिलाया जंगल में चुन्नू हिरन का सब से अच्छा दोस्त एक चीकू खरगोश बन गया चुन्नू हिरन को जब ही प्यास लगती थी तो वो उस चील में पानी पिने जाता था वो शाम को भी उसमें पानी पिने जाता था एक शाम को वो उस जील में पानी पिने गया तो उसने उसमें बड़ी तेजी से अपनी और आता हुआ एक मगरमच देख लिया, जिसे देखकर वो बड़ी तेजी से जंगल की तरफ भागने लगा, रास्ते में उसको जगगू बंदर मिल गया, जगगू ने चुन्नू हिरन से इतनी तेज भागने का कारण पूछा, चुन्नू हिरन ने उसको सारी बात बताए, जगगू बंदर ने कहा कि मैं तुमको बताना भूल गया था कि वो एक खुनी जील है, जिसमें जो भी शाम के बाद जाता है वो वापिस नहीं आता, लेकिन उस जील में मगरमच क्या कर र सभी जानवरों को ले जाकर उस चील में गया, मगरमच सभी जानवरों को आता देखकर छुप गया, लेकिन मगरमच की पीट अभी भी पानी से उपर दिखाई दे रही थी, सभी जानवरों ने कहा कि यह पानी के बाहर जो चीज दिखाई दे रही है वो मगरमच है, यह सु कर मगरमच बोला कि मैं एक पत्थर हूँ इससे सभी जानवरों को पता लग गया कि यह एक मगरमच है चीकु खरगोश ने मगरमच को कहा कि तुम इतना भी नहीं जानते कि पत्थर बोला नहीं करते इसके बाद सभी जानवरों ने मिलकर उस मगरमच को उस छीव से भगा दिय और खुशी खुशी रहने लगे